आज की वीडियो में बात करेंगे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि Boya M1 आपके स्मार्टफून में connect नहीं हो रहा है तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप लोग अपने स्मार्टफून में Boya M1 को connect कर सकते हो तो वीडियो में तक बने रहिएगा और उससे पहले चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना बैल आकान प्राइस कर देना क्योंकि ऐसी अमेजिंग वीडियो में अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ So guys चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो So guys बोयामन को अपने मुबाइल में अपने स्मार्टफून में कनेट करने के लिए सबसे पहले आपको ओपन कैमरा एपको पिले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जैसे ही आप इस हैप को डाउनलोड करते हूँ आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको सेटिंग का एक ओप्शन मिलेगा आपको सेटिंग पर किलिक कर देना है अब जैसे ही आप सेटिंग पर किलिक करते हैं आपके सामने यहां पर एक option देखने को मिलेगा नीचे आएंगे video setting का आपको video setting पर किलिक करना है अब यहां पर आपको scroll down करना है यहां पर आपको audio source का option दिख रहा है audio source पर किलिक करेंगे और यहां पर आपको option दिख रहा है external mic तो आपको यहाँ पर external mic पर किलिक कर देना है अब जो आप अपनी mobile से वीडियो बनाएंगे अपने mobile से आप वीडियो शूट करेंगे open camera से तो यहाँ पर आपके mobile से जहाँ वो audio चलेगी अब बोया M1 से जहाँ वो mic से आपकी वीडियो को लेगा यहाँ पर इस तरीके से आप लोग बोया M1 अपने smartphone में connect कर सकते हैं और एक बात का ध्यान रखेगा आप अपने mobile से open camera के थुरू ही अपनी वीडियो को शूट करेंगे जभी आपके mobile में बोया M1 जो है वो काम करेगा So guys I hope आप समझ गए होंगे कैसे आप लोग बोया M1 को अपने smartphone में connect कर सकते हो वीडियो पसंद आई हो तो like कीजिएगा चैनल पर नहीं हो तो subscribe करके bell icon price कर लेना क्योंकि ऐसी amazing वीडियो मैं अपने youtube चैनल पर लाता रहता हूँ और मुझे instagram पर follow करना मत भूलना link description में मिल जा झाल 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 झाल